डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग आज class 9th के लिए मैथ सब्जेक्ट को NCERT बुक से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग एक्सरसाइज 1.3 को कर रहे थे पिछले क्लास तक। तो चलिए आइए हम लोग आगे सीखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 से कि क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोल रहा है, उसको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 तक के एक्सरसाइज 1.3 में हम लोग कंप्लीट कर लिए थे। अब आइए आगे ते, आगे आते हैं हम लोग को एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 6 से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि जानते हैं अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, जैसा कि पिछले में हम लोग पढ़े थे कि terminating decimal, non terminating decimal, यही सब इस एक्सरसाइज में हमें मिला हुआ है। तो चलिए क्वेश्चन अगर आपके पास बुक है तो निकाल लीजिए, नहीं है तो हमको, मेरे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। Give example of rational number p by q when p and q are integer with no common factor other than 1 having terminating decimal representation. देखिए बोल क्या रहा है, आपको एग्जाम्पल देना है। छठा नंबर सवाल को समझिए, आपको क्या करना है, एग्जाम्पल देना है। कैसे एग्जाम्पल देना है भाई, तो वैसा एग्जाम्पल जो p by q के फॉर्म में रहे, ठीक है। छठा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको खुद से अपने तरफ से एग्जाम्पल देना है, ऐसा एग्जाम्पल देना है जो p by q के फॉर्म में रहे, ठीक है। पहला कंडीशन तो समझ में आ गया। दूसरा बात बोल रहा है कि p और q में कोई कॉमन नहीं होना चाहिए, no common p and q, P और Q में कोई कॉमन नहीं होना चाहिए। यानी कि P का वैल्यू अगर मान लिया जाए कि दो बटा चार रखते हैं तो दो और चार में तो दो कॉमन हो जा रहा है, दो से ए भी कट रहा है, दो से ए भी कट रहा है, तो ये एक कॉमन हो जा रहा है ना। तो बोल रहा है कि एक के अलावा और कुछ कॉमन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो P और P बटा Q के रूप में होना चाहिए। समझिए सवाल, ऐसा एग्जाम्पल देना है P बटा Q के रूप में होना चाहिए और P और Q में कोई कॉमन नहीं होना चाहिए, मतलब कि नो कॉमन फैक्टर होना चाहिए अदर देन वन, यानी एक के सिवा। ऐसा क्यों बोल रहा है क्वेश्चन में कि एक के सिवा, क्योंकि एक जो नंबर है वो सबका फैक्टर होता है, इसीलिए बोला गया है कि एक को छोड़कर बाकी कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। मतलब कि चार बटा पाँच ले सकते हैं क्योंकि इसमें कोई कॉमन नहीं है, ठीक है। यानी आपको ऐसा ही एग्जाम्पल देना है। देखिए सवाल फिर से समझाते हैं, आपको बोल रहा है एग्जाम्पल दो भाई, कैसा एग्जाम्पल, तो P बटा Q का।
P और Q ऐसा मान रखना है जिसमें से कोई कॉमन नहीं रहे, नो कॉमन रहे। कितना के छोड़कर, तो एक को छोड़कर कोई कॉमन नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसके बाद ये बोल रहा है कि वो टर्मिनेटिंग डेसिमल होना चाहिए। देखिए टर्मिनेटिंग, अब हम लोग जानते हैं कि टर्मिनेटिंग क्या होता है और नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है। तो हमें बहुत अच्छा क्वेश्चन मिला है और ज़रा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन मिला है कि आपको ऐसा एग्जाम्पल देना है P बटा Q के, जिसमें P और Q का कोई कॉमन भी नहीं होना चाहिए और दूसरा कि वो टर्मिनेटिंग भी होना चाहिए। टर्मिनेटिंग का मतलब ये हुआ कि जब हम उसको अगर डिवाइड करें, ठीक है, तो बाद में रिमाइंडर जीरो हो जाए, क्योंकि टर्मिनेटिंग किसको कहते हैं, टर्मिनेटिंग उसी को कहते हैं ना जिसका रिमाइंडर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है। तो हमें सवाल कुल मिलाकर ये बोल रहा है कि आपको एग्जाम्पल देना है, ठीक है, ऐसा एग्जाम्पल जो p बटा q का रहे, कोई कॉमन नहीं रहे, टर्मिनेटिंग भी हो जाए। चलिए आइए हम लोग एग्जाम्पल नंबर खुद से देखते हैं। तो इसका जब सॉल्यूशन लिखेंगे तो एग्जाम्पल नंबर वन, कितना भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन में हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री बाई टू, देख पा रहे होंगे थ्री बाई टू को अच्छा से देखिए तो थ्री एंड टू में नो कॉमन फैक्टर है, तो यहाँ थ्री बाई टू लिखे हैं, तो यहाँ लिख दीजिएगा here P का वैल्यू थ्री है और Q का वैल्यू टू है, ऊपर वाला P नीचे वाला Q, ठीक है। एंड नो कॉमन फैक्टर, कोई common factor, no common factor in three and two, three और टू में कोई फैक्टर नहीं है, कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। नाउ थ्री बाई टू को हम लोग डिवाइड कर लेंगे, उसके नीचे थ्री को टू से डिवाइड करेंगे तो टू वन जा टू, एक बच रहा है। अब डिवाइड नहीं लगेगा तो पॉइंट देंगे, तो यहाँ एक जीरो बैठाएंगे, टू फाइव जा टेन। देखिए इसलिए अगर इसको डिवाइड कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, वन पॉइंट फाइव तक एंड हो जा रहा है। So it is terminating decimal, terminating decimal, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो एक और एग्जाम्पल लेंगे तो क्या बनेगा ज़रा देखिए। एक और एग्जाम्पल लिए हुए हैं, एग्जाम्पल नंबर टू। आप अपने तरीके से एग्जाम्पल और भी ले सकते हैं, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कितना एग्जाम्पल लेना है, लेकिन एग्जाम्पल देना है आप दो एग्जाम्पल भी दे सकते हैं, तीन एग्जाम्पल भी दे सकते हैं, ठीक है। तो कितना भी एग्जाम्पल दे सकते हैं आप। चलिए, तो यहाँ पे हमें क्या बोल रहे हैं कि एग्जाम्पल नंबर टू में आप ऐसा ले लीजिएगा, फोर और सिक्स में तो कॉमन हो जाएगा ना, आ, फाइव और सिक्स में ले लीजिएगा, इसमें कॉमन नहीं होगा लेकिन टर्मिनेटिंग नहीं हो पाएगा। तो आपको बहुत अच्छा से सोचना है कि ऐसा पी बटा क्यू लेना है जिसमें टर्मिनेटिंग भी तो होना है ना, टर्मिनेटिंग भी हो जाए, कोई कॉमन भी नहीं बचे, तो ऐसे करके आपको लेना है। चलिए हम ले लेते हैं सेवन बाई टेन। जी हाँ, अब इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं सेवन बाई टेन। बहुत सोच समझ के लेना पड़ता है। अब यहाँ से आप लिखिएगा कि here P बराबर कितना है, तो ऊपर वाला P होता है सेवन, Q बराबर कितना हो गया टेन, नीचे वाला Q का वैल्यू हो जाता है। अब यहाँ पे लिखिएगा and and no common factor in seven and ten. Seven और टेन का कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं है, इसलिए सेवन बाई टेन को हम लोग कितना लिख सकते हैं, तो टेन से सेवन में डिवाइड कीजिए तो पॉइंट देंगे तो एक ज़ीरो कितना आ रहा है, कट गया, यानी कि जीरो रिमाइंडर हो गया जीरो पॉइंट सेवन। इसलिए हम बोलेंगे कि so it is terminating decimal, terminating decimal. तो इस तरीके से हम लोग और भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो आप अपने से खुद से तीसरा और चौथा एग्जाम्पल इसका लिखकर सेंड कीजिए, इसका आंसर ग्रुप में भेजिए कि हम सर तीसरा एग्जाम्पल ऐसा कुछ सोच सकते हैं, सही है या गलत है, या फिर एग्जाम्पल नंबर चौथा भी आप, यानी कि कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कितना एग्जाम्पल देना था, लेकिन ये बोल रहा था सवाल कि हमें एग्जाम्पल देना है बस। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number seven. Question number seven अगर आपके पास बुक है तो आपको दिख रहा हो, देखिए सामने लिखा है राइट थ्री नंबर, तीन गो नंबर लिखना है whose decimal expansion non terminating non recurring. ठीक है, आपको तीन नंबर लिखना है जो नॉन रिपीटिंग होगा और नॉन टर्मिनेटिंग होगा। तो हम लोग जानते ना हैं, हम लोग तो सीखे हैं कि एक होता है टर्मिनेटिंग, एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग। और नॉन टर्मिनेटिंग का भी दो पार्ट होता है, एक रिपीटिंग और एक नॉन रिपीटिंग, या फिर बोल सकते हैं रेकरिंग, इसको रेकरिंग भी बोलते हैं जिसे बार चढ़ाते हैं हम लोग, रेकरिंग वाला साइन। एक होता है नॉन रेकरिंग या नॉन रिपीटिंग। तो सवाल यहाँ पे बोल रहा है कि तीन गो नंबर आपको एग्जाम्पल देना है जिसमें नॉन टर्मिनेटिंग का होना चाहिए और नॉन रिपीटिंग होना चाहिए, मतलब उसमें रिपीट नहीं करना चाहिए। तो आप अपने तरफ से भी बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे कि इसका आंसर हो जाएगा सतमा का solution. Example number one, example number ऐसे लिख सकते हैं, zero point zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one E T C. देख पा रहे होंगे कि ऐसा अगर आगे बढ़ते रहेगा तो कोई रिपीटिंग नहीं होगा, रिपीटिंग नहीं हो रहा। अगर दूसरा बात कि ये, ये क्या बता रहा है कि ये नॉन टर्मिनेटिंग है, कभी नहीं कटेगा। देख पा रहे होंगे ना कि zero point zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one, तो इस तरीके से अगर हम लिखेंगे तो ये किसका एग्जाम्पल होगा, तो ये होगा नॉन रिपीटिंग का, नॉन रिकरिंग या non repeating, non recurring and non terminating, तो दोनों का हो जाएगा ये एग्जाम्पल, ठीक है। तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल नंबर टू भी दे सकते हैं। तो तीन एग्जाम्पल देना था, तो एग्जाम्पल नंबर टू कैसे हो सकता है, four point two five two two five two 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 five two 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 five E T C, ये भी एग्जाम्पल हो सकता है। आप एग्जाम्पल नंबर तीन दे दीजिएगा, कैसा एग्जाम्पल, तो sixteen point zero two zero two two zero two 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 zero two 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 E T C. तो इस तरीके से हम लोग एग्जाम्पल कर दिए। ये एग्जाम्पल किसका है, तो नॉन रिकरिंग और नॉन टर्मिनेटिंग का ये एग्जाम्पल है। और हम लोग जानते हैं कि ये नॉन रिकरिंग और नॉन रिपीटिंग क्या है, एक तरह का इरेशनल नंबर है, इसे हम लोग व्यक्त नहीं कर सकते हैं पी बाई क्यू के फॉर्म में, ठीक है। तो, तो जब नॉन रिकरिंग होगा और नॉन रिपीटिंग होगा तब हम उसको इरेशनल भी बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए आइए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं कि एट क्या क्वेश्चन बोल रहा है। एट क्वेश्चन बोल रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फाइंड थ्री इरेशनल नंबर, यानी कि तीन गो इरेशनल नंबर। ध्यान से सुनिए, आपके पास क्वेश्चन है, बुक है तो निकालिए, रेशनल नंबर नहीं, क्योंकि रेशनल क्या होता है, पी बटा क्यू के रूप में होता है। यहाँ पे हमको थ्री इरेशनल नंबर चाहिए, बिटवीन कितना कितना, फाइव बाई सेवन और नाइन बाई इलेवन।
ये क्वेश्चन बोल रहा है। तो सबसे पहले ये बोल रहे हैं कि फाइव बाई सेवन, तो फाइव बाई सेवन का वैल्यू निकालिए कि फाइव बाई सेवन का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। तो फाइव बाई सेवन का वैल्यू कितना होता है आप देख पा रहे होंगे कि फाइव बाई सेवन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, तो फाइव में सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हो जाएगा पॉइंट जीरो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, यहाँ हो जाएगा वन, फिर एक बार पॉइंट दिए हैं तो यहाँ पे तो जीरो लिख सकते हैं, तो जीरो लिख दिया, फिर सात को एक से सेवन वन जा सेवन, फिर थ्री मिला, फिर जीरो सत चौ अट्ठाईस, फिर दो जीरो सात दूना चौदह, यानी कि ऐसा नहीं कट रहा है। तो हम ये लिखेंगे कि इसका जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, zero point seven one four two something होगा। आगे डॉट डॉट दे दिए हैं कि आगे भी होगा, ठीक है। और नाइन बाई इलेवन का वैल्यू यहाँ लिख लेंगे, and and nine by eleven का वैल्यू कितना होगा, तो नाइन बाई इलेवन का वैल्यू कितना होगा, तो नाइन बटा को इलेवन से डिवाइड करना है, तो ये तो डिवाइड नहीं लगेगा, तो यहाँ पे नब्बे बना लेंगे, तो ग्यारह बार अठा अठासी, कितना बच रहा है दो जीरो, ग्यारह इक्यावन ग्यारह, फिर कितना बच रहा है नौ, फिर देंगे जीरो, देख पा रहे होंगे। तो यहाँ कितना बन रहा है ग्यारह अट्ठा सॉरी ग्यारह, हाँ ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, फिर बच रहा है दो, फिर जीरो, यानी कि हमेशा zero eight one eight one eight one आते जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर ऐसा रहेगा तो इसका वैल्यू कितना आ रहा है zero point eight one eight one eight one ऐसे आते जाएगा, क्योंकि ये कभी ये भी कभी नहीं कटेगा। इसका मतलब इसको हम लोग लिख सकते हैं एट वन का रेकरिंग, ठीक है। जब आप देख पा रहे होंगे आठवां क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि इतना और इतना पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच में आपको क्या करना है, इरेशनल नंबर का उदाहरण देना है, एग्जाम्पल देना है। तो सबसे पहले आप इसका ये लिखेंगे कि चूंकि सिंस फाइव बाई, उसी के आगे लिखेंगे डिवाइड करने के बाद कि फाइव बाई सेवन का वैल्यू कितना था, तो जीरो पॉइंट सेवन फोर टू था, सेवन वन फोर टू, तो zero point seven one four two and nine by eleven का वैल्यू कितना था, तो जीरो पॉइंट एट वन का रेकरिंग। इसलिए first irrational number, first irrational number हम लोग क्या दे सकते हैं, फर्स्ट इरेशनल नंबर क्या दे सकते हैं, तीन गो इरेशनल नंबर देना है इतना इतना के बीच में, तो ये जीरो पॉइंट सेवन वन है, तो हम ऐसे लिख सकते हैं zero point seven two double seven two triple seven, टू चार गो सेवन ए टी सी। क्यों? क्योंकि ये इरेशनल क्यों हुआ? क्योंकि ये नॉन रेकरिंग है और नॉन टर्मिनेटिंग है। तो जब कोई डेसिमल नॉन रेकरिंग और नॉन टर्मिनेटिंग हो जाए तब हम उसको क्या बोलते हैं? इरेशनल नंबर बोलते हैं। चलिए आगे आते हैं, हम लोग दूसरा इरेशनल नंबर लिख सकते हैं। तो second irrational number, second irrational number क्या होगा? तो जीरो पॉइंट सेवन फोर ले सकते हैं, क्योंकि जीरो पॉइंट सेवन वन से लेके एट वन के बीच में आप कुछ भी ले सकते हैं। सेवन फोर लिए तो सेवन डबल फोर लिख सकते हैं, सेवन ट्रिपल फोर भी लिख सकते हैं। मतलब ऐसा कुछ एग्जाम्पल देना है जो क्या हो, नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रेकरिंग हो, मतलब कि रेकरिंग नहीं होना चाहिए, तो इसको हम लोग इरेशनल भी बोलते हैं। वैसे ही थर्ड इरेशनल भी देंगे, क्योंकि तीन गो एग्जाम्पल देना है। तो third irrational number, third irrational इसके इसके बीच का सेवन वन लिए हैं तो हम सेवन नाइन भी लेकर बना सकते हैं, यानी zero point seven nine double seven nine triple seven nine, क्योंकि उसके बीच में है। इस तरह से तीन एग्जाम्पल हम लोग इरेशनल नंबर का कर दिए। चलिए आइए आगे आते हैं, और ये लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री का अगर बात करें तो एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री का ये लास्ट क्वेश्चन है जो क्वेश्चन नंबर नाइन है। चलिए क्या बोल रहे हैं, classify rational number and irrational number. बोल रहे हैं कि आपको A B C D E करके सवाल दिया हुआ है नौवां का, आपको चुनना है कि कौन रेशनल नंबर है और कौन इरेशनल नंबर है। पहला सवाल देख पा रहे होंगे, पहला अगर आपके पास किताब है, बुक है, तो रूट अंडर ट्वेंटी थ्री। तो आप समझिए कि रूट अंडर जो ट्वेंटी थ्री है वो क्या रूट अंडर ट्वेंटी थ्री का पूरा पूरा स्क्वायर रूट निकलता है? पूरा पूरा इसका हम लोग स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं। जब पूरा पूरा नहीं निकाल सकते हैं तब हम इसको बोल देंगे इरेशनल नंबर। यानी कि इसमें सवाल क्या कह रहा था कि सिर्फ आप चुनिए, क्लासिफाई कीजिए कि कौन इरेशनल नंबर है और कौन रेशनल नंबर है। तो जो नवा का फर्स्ट है वो क्या है, इरेशनल है। जरा हम दूसरे क्वेश्चन का बात करें, दूसरा में रूट अंडर ट्वेंटी फाइव है। तो हम लोग तो जानते हैं कि रूट अंडर ट्वेंटी फाइव का वर्गमूल कितना होता है, ट्वेंटी फाइव का वर्गमूल स्क्वायर रूट पाँच होता है, और पाँच को हम लोग नहीं लिख सकते हैं पाँच बटा एक, तो ऊपर वाला हो गया पी और नीचे वाला हो गया क्यू, तो इसको तो पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। जब पी बटा क्यू का फॉर्म आ गया तब हम इसको बोल देंगे कौन सा नंबर है ये भाई, ये है रेशनल नंबर। ठीक है, चलिए सी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सी नंबर क्वेश्चन है zero point three seven nine six, zero point three seven nine six stop है। देखिए जब यहाँ पे स्टॉप हो जाता है तब वो एक्चुअली रेशनल नंबर हो जाता है। क्यों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसको हम लोग लिख सकते हैं ना zero point three seven nine six और बटा में कुछ नहीं है तो एक। अच्छा, जब ये पॉइंट हटता है तो उतना ही उसके बाद जितना अंक रहता है उतना जीरो आ जाता है, मतलब थ्री सेवन नाइन सिक्स बटा वन पे कितना जीरो, तो पॉइंट के बाद चार डिजिट है तो चार गो जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से ऊपर वाला हो जाता है पी और नीचे वाला क्यू। तब हम इसको बोल देंगे कौन सा नंबर, रेशनल नंबर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं डी के तरफ। डी क्वेश्चन बोल रहा है seven point four seven eight four seven eight four seven eight ऐसा ही है। तो जब ऐसा रहता है तो आपको हम सिखाए हैं कि अगर जो चीज़ रिपीट करे तो यहाँ पे रिपीट क्या कर रहा है, seven point four seven eight का रेकरिंग। तो जब कभी भी किसी नंबर डेसिमल में अगर रेकरिंग दिख जाए, जब रेकरिंग दिख जाए तो वो रेकरिंग वाला को हम लोग क्या बोलते हैं, रेशनल नंबर बोलते हैं। तो ये भी एक तरह का क्या है, रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि ये रेकरिंग आ गया। तो जब किसी भी डेसिमल पे रेकरिंग आता है तब हम उसको बोल देते हैं रेशनल नंबर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ई के तरफ। ई क्या है, one point one zero one double zero one triple zero one चार गो जीरो वन, ऐसा ही ई टी सी है। तो जब अगर ऐसा क्वेश्चन रहे तो आप देख पा रहे होंगे कि ये नॉन टर्मिनेटिंग है, मतलब कि ये कभी एंड नहीं होने वाला है, जिसको नॉन टर्मिनेटिंग कहते हैं। और दूसरा बात कि वो कोई रिपीट भी नहीं कर रहा है, यानी कि ये नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन रिपीटिंग है, तब इसको हम लोग बोल देंगे इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। तो इस तरीके से डियर स्टूडेंट हम लोगों को एंड हो गया एक्सरसाइज 1.3। तो आज के क्लास को यहीं तक स्टॉप करते हैं। अब अगले क्लास में हम लोग एक्सरसाइज 1.4 के लिए कुछ पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।